नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं nyaytv. noida के सेक्टर 93 के एक सोसाइटी में महिला के साथ गाली गलौज करने वाला पच्चीस हजार का इनामी नेता shrikant tyagi को आखिरकार उत्तर प्रदेश पुलिस ने meerut से गिरफ्तार कर लिया है। देखिए हमारी ये खास पेशकश।
उत्तर प्रदेश के noida में महिला के साथ गाली गलौज करने वाले shrikant tyagi को पुलिस ने meerut से पकड़ लिया है। त्यागी के खिलाफ ग्रैंड ओमेक्स सोसाइटी की एक महिला के साथ अभद्रता करने के आरोप में मामला दर्ज किया गया था और ये तभी से फरार था। shrikant tyagi शनिवार से फरार था और यूपी पुलिस ने घटना के तीन दिन बाद उसे गिरफ्तार किया है। यूपी पुलिस ने उसके बारे में जानकारी देने के लिए पच्चीस हजार रुपये के इनाम की घोषणा की थी। दरअसल महिला ने त्यागी द्वारा सोसाइटी के साझा क्षेत्र में पौधे लगाने पर आपत्ति जताई थी, जिससे वह भड़क उठा था और जमकर हंगामा किया था। वहीं मामले से जुड़ा वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने इसे गंभीरता से लिया और केस दर्ज किया। इतना ही नहीं, पुलिस ने इस मामले में छह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड भी किया है। वहीं मामले में शिकायतकर्ता महिला को दो निजी सुरक्षा अधिकारी मुहैया कराए गए हैं। पुलिस ने श्रीकांत पर गैंगस्टर एक्ट भी लगाया है। shrikant tyagi की लोकेशन जानने के लिए पुलिस ने कई लोगों से पूछताछ भी की थी, जिसके बाद आज उसकी गिरफ्तारी meerut से कर ली गई। वहीं श्रीकांत के वकील ने ग्रेटर noida की एक अदालत में आत्मसमर्पण के लिए आवेदन भी दिया था। noida के गालीबाज नेता shrikant tyagi के कारनामे एक के बाद एक खुल रहे हैं। पुलिस ने shrikant tyagi की आपराधिक कुंडली निकालनी शुरू कर दी है। इसमें पता चला है कि उसके खिलाफ धारा 307 समेत कई गंभीर धाराओं में कुल नौ मामले दर्ज हैं। त्यागी पर पहला केस 2007 में एक्सटॉर्शन का दर्ज हुआ था। उसके बाद दूसरा केस 2007 में ही गुंडा एक्ट के तहत दर्ज हुआ था। तीसरा केस साल 2008 में मारपीट, जान से मारने की धमकी देने और गैर इरादतन हत्या का दर्ज हुआ। चौथा केस साल 2009 में दंगा करने और शांति भंग का है। पांचवा केस साल 2009 में ही दंगा करने, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के आरोप में दर्ज हुआ। छठा केस साल 2015 में मारपीट और धमकी देने का दर्ज हुआ। सातवां केस साल 2020 में मारपीट, धमकी और हत्या की कोशिश का है। आठवां केस 2022 में महिला से बदसलूकी, धमकी देना, मारपीट और बलवा करने का दर्ज हुआ है। वहीं नौवां केस भी साल 2022 में जालसाजी और धोखाधड़ी का दर्ज हुआ। त्यागी पर आरोप है कि वह अपनी कार में एमएलए का स्टिकर लगाकर घूमता था। गौरतलब है कि योगी सरकार के एक्शन में आने के बाद कल ग्रैंड ओमेक्स सोसाइटी में जैसे ही बुलडोजर पहुंचता है, वैसे ही वहां खड़ी महिलाएं योगी जी जिंदाबाद के नारे लगाने लगती हैं। बुलडोजर एक्शन में आता है और shrikant tyagi के अवैध कब्जे वाले हिस्से को गिरा देता है। जैसे जैसे अवैध पिलर गिरता गया, वहां खड़ी महिलाएं तालियां बजाती हैं। यहां के निवासियों ने कहा कि ये अति के बाद अंत की शुरुआत है। सोसाइटी के लोगों ने मिठाइयां तक बांटी। दरअसल shrikant tyagi ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि महिलाओं के साथ बदतमीजी का खामियाजा उसे अपना घर तुड़वा कर देना होगा।
देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।